गाइस मेरा नाम है करान है न आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए ब्राउन कलर में जर्मन शेफ़र डॉग ब्रीट के पपीज लेके हैं हूँ जो कि उन्हें अले फ्री अडॉप्शन करें सो इन पपीज के बारे मैं आपको सारी डीटेल्स बताने वाला हूँ और सो मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आप इन पपीज कॉम से एडॉप किस सरी के से कर सकते हैं तो इन फपीस को अड़ाप करने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखना होगा तभी आप इन फपीस कौम से अड़ाप कर पाएंगे तो जैसा कि मैं अपने लगबग सभी वीडियो में कहता हूँ कि किसी भी आनिमल को बाई करने से बैतोर उन्हें एड़ाप करना होता है क्योंकि जो पैसे आपके कच्छी डॉग ब्रीट करी दिम लगाते हैं उन पैसो को आप इन होमलेस आनिमल्स पर लगा सकते हैं जिससे ने एक अच्छी लाइफ मिल पाए और आपको उसके बदले में ब्लेसिंग्स तो अगर आप भी एक अनिमल लवर है और चाहते हैं किसी होमलेस आनिमल को अडॉप करना तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन को आल पर रख सकते हैं कि मैं चो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें यह आज के मारे वो ब्राउंक लगी जर्मन शेफर डॉग ब्रीट के पपीज चोकी बहुती अमेजिंग कॉलिटी में बहुती ज़्यादा बिड़ोफुल पपीज हैं हालकि यह देखने में भी आपको उतना अच्छी लग नहीं रहोंगे बिकॉज यह फार्म में पले बच्चे हैं और फार्म में उस तरीके से केर नहीं हो सकती जिस तरीके से घर में करते हैं इन पपीज को बस एक प्रॉपर बात की ज़रुत है उसके बाद यह बहुती ज़्यादा बिड़ोफुल लगने वाले हैं इन पपीज की यह जाच के डेट में 65 डेस की हो चुके हैं इनको इनकी एक वैक्सिनेशन अब भी लग चुकी है बाद की की वैक्सिनेशन की जिम्मतारी आपकी होने वाली अगर आप इन पपीज को हम से एडॉप करते हैं इन पपीज में आपको male and female दोनों ही available हो जाएंगे आप अप अपनी विश्क के according male puppy आप इस female puppy को एडॉप कर सकते हैं इन पपीज के लिए हमें जोरते caring families की जोकी इनकी बहुत ही अचे तरीके से take care कर सके इनकी सारी जरूतों का ध्यान रख सके अगर आप में इसको इंटरस्टेट है इन पपीज में चाहते इन पपीज को हम से adopt करना तो आपको इस वीडियो के description में हमारा contact number मिल जाएगा तो आप हमें उस number through contact कके इन पपीज को हम से adopt कर सकते हैं एंड ये puppy हम आप तक deliver करवा देंगे within a week with no delivery charges तो गाइस ये थी अच्छी मारी वीडियो I hope आप लोग को ये वीडियो जरू से पसंद आई होगी Thank you so much for watching